Hey what's up everyone, तो welcome to a new video. तो ये है cbz xtreme 2011। तो 9 साल पुराना बाइक है, पेंट की हालत बहुत ही ख़राब है। तो इसको हम फुल्ली रिस्टोर करेंगे, फुल बाइक पेंट करेंगे और इसको फिर शोरूम कंडीशन में लेके जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि एक अच्छे पेंट के लिए कौन कौन सा स्टेप ज़रूरी होता है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी से काम करवा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि वो बंदा सही काम कर रहा है या नहीं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पेंट रिमूवर अप्लाई कर रहे हैं। हमको ये पेंट पूरा उतारना है और मेटल को बाहर निकालना है। ये बहुत ही ज़रूरी एक स्टेप होता है। बहुत सी जगह पे क्या करते हैं कि ऐसे ही ऊपर से सैंडिंग करके थोड़ा बहुत फिर पेंटिंग कर देता है, तो इसमें पेंट फेल होने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है। तो ये प्रोसेस थोड़ा लेंदी एंड टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन ये करना ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो पेंट था वो पूरा ख़राब हो गया था। तो इसके बाद हमने इस पर आयरन रिमूवर अप्लाई करके पूरा आयरन रिमूव कर लिया पेंट के ऊपर से। उसके बाद हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं एपॉक्सी प्राइमर। तो एपॉक्सी प्राइमर यूज़ करने का जो मेन रीज़न है, ये 2K epoxy primer है। जो मेन रीज़न है वो है ये डायरेक्ट मेटल के कांटेक्ट में आएंगे तो मेटल को रस्टिंग से बचाएगा। आप यहाँ पे ईच प्राइमर भी यूज़ कर सकते हैं, एपॉक्सी या ईच, ये दोनों में से एक प्राइमर यहाँ पे यूज़ करना पहले ज़रूरी है। उसके ऊपर हम यूज़ करेंगे सरफेसर प्राइमर। फिर हम सरफेसर प्राइमर को 400 ग्रिड से वाइट सैंडिंग करके उसके बाद यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं बेस कोट। ये ब्लैक बेस कोट है, इसको हम पहले अप्लाई करेंगे। उसके बाद इसके ऊपर हम करेंगे स्टिकरिंग। तो कंपनी में ये बाइक जब कंपनी से आता है तो इसमें सिंगल स्टेज कलर या सॉलिड कलर यूज़ करते हैं। हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं 2K colour, जो बेस और क्लियर कोट अलग अलग होता है। तो मैं यहाँ पे 2K clear coat apply कर रहा हूँ और इसको मैंने कस्टमाइज़ किया है थोड़ा सेटिन फिनिश लाने के लिए। इसमें टिंटेड बेस मिला के क्लियर कोट को बनाया है, तो इसका ग्लॉस थोड़ा रिड्यूस होगा, रिड्यूस होके ये फिनिश आएगा। ये देखिए, ये क्लियर कोट, ये क्लियर कोट के बिना सिर्फ बेस कोट और ये क्लियर कोट, और इसका ग्लॉस मैंने थोड़ा रिड्यूस किया है। ये जब सूख जाएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो इसके बाद हम टैंक के ऊपर और जहाँ जहाँ पे स्टिकर लगाने की ज़रूरत है हम स्टिकर लगाएंगे। कंपनी में ये स्टिकर क्लियर के ऊपर रहता है। एक्चुअली कंपनी क्लियर यूज़ नहीं करता, सॉलिड कलर यूज़ करता है, लेकिन हम यहाँ पे स्टिकर लगा के उसके ऊपर क्लियर कोट अप्लाई करेंगे। इससे क्या होगा, स्टिकर में ग्लॉस आ जाएगा और स्टिकर जो है वो क्लियर के अंदर रहेगा और कभी भी उखड़ेगा नहीं और फिनिश भी ज़्यादा अच्छा आएगा। तो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं 2K clear. 2K clear generally 2 part में होता है, 1 part clear 1 part hardener. तो 2K paint जो होता है वो अच्छी क्वालिटी का होता है। उसका PU paint भी बोलते हैं। PU यानी पॉलीयूथेन पेंट। ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी है। और पहले जो आता था वो सॉलिड पेंट था, वो क्लियर कोट और बेस कोट एक ही आता था, अलग अलग नहीं होता था।
तो ये देखिए क्लियर कोट अप्लाई करने के बाद स्टिकर के ऊपर और बाकी जगहों पे ये देखिए कितना अच्छा फिनिश आया है। तो हम अभी इंजन पे बेस कोट अप्लाई कर रहे हैं। तो इंजन और सामने का जो शॉक एब्जॉर्बर है इन दोनों जगहों पे हम यूज़ करेंगे मेटालिक ग्रे। ये मेटालिक एक बेस कोट है, मेटालिक ग्रे, इसमें छोटा छोटा मेटालिक फ्लेक्स रहता है जो ग्लिटर करेगा अंधेरे में या जब सूरज की रोशनी पड़ेगा तो। और बाकी कुछ कुछ जगहों पे silver paint, silver base coat use किया है हमने। उसके ऊपर हम अभी यह यूज़ कर रहे हैं 2K clear coat. Clear coat डालना बहुत ज़रूरी होता है। क्लियर कोट डालने से अच्छा फिनिश आता है और पेंट का लॉन्जिविटी बहुत दिनों तक रहता है, बहुत लॉन्ग टाइम तक पेंट चलता है और अच्छा फिनिश आता है। तो इसके बाद हम कर रहे हैं अभी डिटेलिंग। तो ये डिटेलिंग प्रोसेस बहुत लंबा है। पहले सैंडिंग करना पड़ता है, फिर कंपाउंडिंग करना पड़ता है, उसके बाद पॉलिशिंग करना पड़ता है। तो अगर आप लोग डिटेलिंग के ऊपर पूरा डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल के वीडियो में जाके बहुत सारे डिटेलिंग के वीडियो है वो देख सकते हैं और डिटेलिंग का एक प्लेलिस्ट भी है उसमें भी देख सकते हैं। इसके बाद हम अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे ceramic coating. तो ये भी अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो इसके ऊपर भी बहुत सारे वीडियो है। तो मैं यहाँ पे वीडियो को लंबा नहीं करूँगा, तो यह हल्का हल्का यहाँ पे दिखा रहा हूँ। डिटेल में आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे मेरे चैनल पे। तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। और आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, तो आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन हमेशा मिलता रहेगा। तो ये है फाइनल लुक, हमने सब कंप्लीट कर लिया है। तो अभी फाइनल लुक को आप एंजॉय कीजिए। बाइक पूरा शोरूम कंडीशन में वापस आ गया है और इसमें सेरामिक कोटेड भी है, तो ये पेंट प्रोटेक्टेड भी है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। तब तक के लिए अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद।